प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
शुक्रिया शास्त्री जगवीर। प्रभु आपके ऊपर और उसके अलावा जितने लोगों ने गाने गाए, प्रार्थना की और जितने लोग उपस्थित हैं, प्रभु उन सबको अनुग्रह से भर दें। पिछले दो तीन हफ्तों में मैं बार-बार ये बता रहा था कि हमारे लिए ये जरूरी है कि हम बाइबल की चरित्र कथाएँ अपने बच्चों को सिखाएँ, लेकिन हम में से बहुत सारे लोग चरित्र कथाओं को ऐसे गंदे और लापरवाह तरीके से अपने बच्चों को सिखाते हैं कि उसका उन बच्चों के ऊपर उल्टा असर होता है। पिछले दिनों मुझे एक बात याद आई, वीबीएस में पिछले दिनों आ, एक भाई ने वीबीएस के लिए गाना लिखा नूह की कहानी के बारे में। नूह इतना महान व्यक्ति था कि परमेश्वर के वचन में नूह को धर्मी बताया गया है। बच्चों के सामने परमेश्वर जिस किसी व्यक्ति का जो मूल्यांकन करता है उसी प्रकार से हमको भी मूल्यांकन करना चाहिए। गाने के शब्द इस तरह से है, नूह नाम का डुकरा डुकरा डुकरा। एम्फेसिस किस बात पे है? डुकरे पर है। चंबल इलाके में जहां मेरा मेरे जीवन का अधिकतम समय बीता है, वहां किसी व्यक्ति को, खासकर शहरी लोग, डुकरा या डुकरिया सामान्यतया अपमानजनक रीति से बोलते हैं। कम से कम इन दो शब्दों में कोई इज्जत नहीं दिखता है कि अरे डुकरिया कहाँ जा रही है। यदि कोई पूछता है तो माताजी कहाँ जा रही हो, माताश्री कहाँ जा रही हैं, वो मतलब नहीं आता है। तो इस भाई ने नूह को सिर्फ एक डुकरा बना दिया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम लोग भी जब कहानी सुनाते हैं तब इससे कोई बेहतर नहीं होता है। इस संदर्भ में मैंने ये डिसाइड किया था कि पवित्र बाइबल की एक चरित्र कहानी का विश्लेषण मैं आप लोगों के सामने पेश करूँ। विश्लेषण जब हो जाएगा उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि ये कहानी बच्चों को कैसे सुनानी है। आप पूछेंगे कि सीधे सीधे क्यों नहीं बता देते कि बच्चों को कैसे कहानी सुनानी है। आ, बिना एक दो तीन पढ़ाए, बिना दो दूनी चार सिखाए, यदि कोई व्यक्ति बीजगणित सिखाने लगे तो सिखाने वाला भी मूर्ख है और सीखने वाला जो है वो तो कुछ भी नहीं समझ पाएगा। पवित्र बाइबल को हम लोग अक्सर इतने हल्के से लेते हैं कि बस ऐसा लगता है कि हर कोई पवित्र बाइबल की बातों को समझ सकता है। समझ सकता है, लेकिन उसके लिए जो पृष्ठभूमि है वो जरूरी है। पृष्ठभूमि जब मैं आपके सामने पेश कर दूँगा उसके बाद फिर मैं इस पृष्ठभूमि के आधार पर बताऊँगा कि अपने बच्चों को किस तरह से पवित्र बाइबल की चरित्र कथाएँ सुनानी है। आदम और हव्वा पाप में जो फंस गए थे, हम उसका अध्ययन कर रहे थे। मैंने आपको ये बात बताई कि परमेश्वर ने उनको सारी सुविधाएँ दे दी थी, लेकिन सांप ने आकर, सर्प ने आकर पाँच मिनट बात की और स्त्री जो है वो वर्जित वृक्ष का फल खाने को तैयार हो गई। दरअसल उस बगिया के बीचों बीच एक जीवन का वृक्ष था, उसका नाम ही जीवन का वृक्ष था। दूसरा मृत्यु का वृक्ष था, उसको भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष कहा गया है, लेकिन परमेश्वर ने यह साफ कर दिया था कि उसका फल खाओगे तो तुम मर जाओगे, इसलिए यदि हम उसको मृत्यु का वृक्ष कहें तो वो बिल्कुल गलत नहीं होगा। तो एक तरफ जीवन का वृक्ष और वहीं मृत्यु का वृक्ष वृक्ष था। स्त्री ने मृत्यु के वृक्ष को पसंद किया। उसके बाद परमेश्वर के वचन में जो लिखा है वो खास ध्यान दें। उत्पत्ति तीसरे अध्याय के छठवें पद में उस फल को खाने के लिए स्त्री ने जो आर्ग्यूमेंट, जो कारण दिए थे, इसमें दो कारण पिछले हफ्ते हमने ध्यान से देखे थे, लेकिन आम, कंटिन्यूटी के लिए उसको जब हम पढ़ेंगे, जरा पढ़ेंगे, उत्पत्ति तीन के छह में, जब स्त्री ने देखा कि उस वृक्ष का फल खाने में अच्छा और देखने में मनभाव है, तो स्त्री ने फल खाया और फल खाने के पीछे तीन कारण थे, जिसमें से दो कारण ये है, एक तो खाने में अच्छा है, दूसरा देखने में मनभाव है, वाह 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 वाह। लेकिन ये कारण इतना क्या कहना चाहिए, इसमें किसी तरह का कारण नहीं था। ये हम देखते हैं जब हम उत्पत्ति दो के नौवें पद को पढ़ते हैं। उत्पत्ति दो के नौ में हम पढ़ते हैं, यहोवा परमेश्वर ने भूमि से सब प्रकार के वृक्ष जो देखने में मनोहर और जिनके फल खाने में अच्छे हैं, तो स्त्री ने मृत्यु के वृक्ष के फल के बारे में जो दो बातें बताई थी, खाने में अच्छा है, देखने में मनभाव है, ये तो सभी वृक्षों के बारे में और सभी वृक्षों के फलों के बारे में लागू होता था। जिसका मतलब यह है कि उसका जो आर्ग्यूमेंट है वो तो कोई आर्ग्यूमेंट ही नहीं था। उसने जो कारण दिया वो कोई कारण नहीं था, क्योंकि वो कारण तो बगिया में परमेश्वर ने जितने फल बनाए थे उन सब के बारे में वो कारण लागू होता है। तीसरा कारण जो उसने बताया वो अपने आप में आश्चर्यजनक है। तीसरा कारण है बुद्धि देने के लिए। ये तीसरे अध्याय के छठे पद में है, आ, खाने में अच्छा, देखने में मनभाऊ और बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य है। एक बात बताइए, परमेश्वर हर दिन जब धूप कम होती थी ऐसे समय में आकर मनुष्य के साथ संगति और वार्तालाप में समय बिताते थे। परमेश्वर से बढ़कर बुद्धि का स्रोत कहाँ है? इस बात को आदम हव्वा बहुत अच्छी तरह से जानते थे। वे कोई बच्चे नहीं थे। इस बात को मैं याद दिला दूँ, वे ज्ञानी लोग थे और परमेश्वर के साथ डायरेक्टली उन लोगों का कम्युनिकेशन था, आदान प्रदान था, ज्ञान का आदान प्रदान होता था। इस कारण स्त्री अच्छी तरह से जानती थी कि बुद्धि चाहिए तो बुद्धि का स्रोत परमेश्वर है, बुद्धि का स्रोत पाप नहीं है, बुद्धि का स्रोत मृत्यु का वृक्ष नहीं है। लेकिन मृत, उसने बुद्धि के नाम पर मौत को, मौत का स्वागत किया। हम में से कई लोग अपनी अकल से जो चुनाव करते हैं, जो हमको लगता है उस समय जब हम वो चुनाव करते हैं उस समय हमको लगता है कि ये एक अच्छा चुनाव है, वो चुनाव हमको मृत्यु के रास्ते की ओर ले जाता है। एक छोटा सा उदाहरण दिया जाए, जब बच्चों से कहा जाता है कि बेटा जाके पढ़ो, तो बच्चा पढ़ाई को तो सरदर्द समझता है, लेकिन मनोरंजन करने को, जाके टीवी देखने को, दोस्तों के साथ खेलने को अच्छा समझता है और पढ़ाई जो है उसकी, उसमें लापरवाही करता है। वो इस बात को भूल जाता है कि यदि वो अपने जीवन में पढ़ेगा लिखेगा, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे होशियार, इस बात को वो भूल जाता है। हव्वा ने भी पाप के रास्ते को बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य समझा, तब उसने उसमें से तोड़कर खाया, पति को भी दिया, उसने भी खाया। जिस व्यक्ति को परमेश्वर ने अपने स्वरूप में बनाया था, आदम, जिस जो व्यक्ति इतना बुद्धिशाली था कि उसने सारी दुनिया के सारे जानवरों को नाम दिया, जो प्रतिदिन परमेश्वर के साथ संगति करता था, जब उसने अपनी पत्नी की हालत देखी तो सर पीट के कि अरे तूने क्या किया, ये लापरवाही क्यों की, ये अपनी पत्नी से पूछने के बदले उसने सोचा चलो उसकी तो ये हालत बुरी हो गई है, मैं भी उसी हालत में हो जाता हूं। हम में से कई लोग जीवन की समस्याओं का हल इस तरीके से निकालते हैं। मैं, मेरा बच्चा लापरवाह है, मैं भी उसके प्रति लापरवाह हो जाऊंगा। हम ये भूल जाते हैं कि बच्चा लापरवाह हो, लेकिन परमेश्वर ने हमें बच्चों का भंडारी बनाया है, और चूंकि बच्चे के प्रति हम परमेश्वर के भंडारी हैं, इसलिए हम बच्चे के प्रति लापरवाही करें तो परमेश्वर के विरुद्ध अपराध कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने पति या पत्नी की लापरवाही से पीड़ित हैं, बहुत हैं। और जैसे जैसे 21वीं शताब्दी बढ़ती जा रही है, यह आदत बढ़ती जा रही है। पति पत्नी की उपेक्षा करता है, पत्नी पति की उपेक्षा करती है। जब पति ईश्वर का भय मानने वाली एक पत्नी की उपेक्षा करता है, गॉड फियरिंग पत्नी की उपेक्षा करता है, तो पत्नी के मन में ये परीक्षा आती है कि मारो गोली, ये आदमी जब मुझ मुझ पे ध्यान नहीं दे रहा तो मैं उस पे क्यों ध्यान दूँ। वो ये भूल जाती है कि परमेश्वर ने मुझे उसका भंडारी बनाया है और इसलिए मेरा व्यवहार उसके व्यवहार पर नहीं, मेरा व्यवहार ईश्वर दत्त परमेश्वर के द्वारा दी गई ज़िम्मेदारी पर आधारित होना चाहिए। उसी तरह से जब पत्नी लापरवाही करती है तो पति को लगता है कि मारो गोली, यदि वो लापरवाही कर रही है, वो मेरी तरफ़ ध्यान नहीं दे रही, तो मैं काहे को उसकी तरफ़ ध्यान दूँ। पति यह भूल जाता है कि मुझे परमेश्वर ने उसके ऊपर भंडारी ठहराया, उसने नहीं ठहराया, परमेश्वर ने ठहराया है। और इस कारण यदि मैं पत्नी के प्रति लापरवाह हो जाऊँगा, भले ही वो मेरे प्रति लापरवाह, लेकिन यदि मैं उसके प्रति लापरवाह हो जाऊँगा तो मैं परमेश्वर के विरुद्ध अपराध कर रहा हूँ। इसी तरह से बच्चे इस बात को समझें, हो सकता है आपके माँ-बाप आदर्श माँ-बाप ना हो, ज्यादातर माँ-बाप आदर्श माँ-बाप नहीं होते हैं, ये एक अफसोस की बात है। उसका मतलब ये नहीं है मेरे प्रिय बच्चों कि अपने माँ-बाप की उपेक्षा करो या उनका अपमान करो। क्यों? इसलिए कि बच्चों को परमेश्वर ने एक परिवार में इसलिए रखा है कि वे इस बात को पहचाने कि इस परिवार में परमेश्वर ने मुझे इसलिए रखा है कि जब मैं पढ़ लिख जाऊँगा, अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊँगा, तब मैं अपने माँ-बाप के प्रति अपना जो भंडारीपन है उसका प्रदर्शन करूँ। तो हम में से हर व्यक्ति इस बात को याद रखे कि आदम ने ये जो व्यवहार किया था, मेरी पत्नी ने पाप किया, मैं भी करूँगा, यह है परमेश्वर के वचन के विरुद्ध एक व्यवहार था। मेरी पत्नी ने पाप किया है, मैं उसका भंडारी हूँ और इसलिए मैं अपनी पत्नी को परमेश्वर के पास ले जाऊँगा, जिससे कि सृष्टा परमेश्वर उसके लिए रास्ता निकाले। यदि गलती पति की है तो पत्नी की ज़िम्मेदारी यह है कि ठीक है, उसने गलती की है, वो जो है गलत तरीके से बोल रहा है, मैं भी गलत तरीके से बोलूँगी, वो मेरा ख्याल नहीं रखता, मैं भी उसको लात मार के अलग कर दूँगी। जैसे को तैसा, ईंट का जवाब पत्थर से। तो हम ये भूल जाते हैं कि हम उस व्यक्ति के भंडारी हैं और जिस व्यक्ति ने हमको भंडारी ठहराया है, अपने पति या अपनी पत्नी को उस व्यक्ति के हाथों में देकर उस व्यक्ति से कहना है कि हे प्रभु, इस व्यक्ति की जो जो जीवन है उसे मैं हल नहीं कर सकता, लेकिन आप कर सकते हैं और इसलिए मैं आपके हाथ में देता हूँ।
मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ, इस तरह के बहुत सारे पति और पत्नी हैं जो शादी के बाद दस दस, बीस बीस या इससे अधिक समय हर तरह से लापरवाही, उपेक्षा और हिंसा सहने के बावजूद, अरे तुम लापरवाह हो, हिंसक हो, उपेक्षा करते हो, भाड़ में जाओ, मैं तुमको लात मार के अलग करता हूँ, ऐसा कहने के बदले हर दिन अपने पति अपनी पत्नी को प्रभु के हाथों में सौंप कर प्रभु से याचना करते हैं कि प्रभु, मैं मनुष्य हूँ, मैं नश्वर हूँ, मैं सीमित हूँ, मैं अपने आप को सुधार नहीं सकता, दूसरे को क्या सुधारूँगा, इसलिए प्रभु आप अपनी करुणा दिखाइए। मैं परफेक्ट नहीं हूँ, पूर्णता नहीं लिए हूँ और इस कारण मैं दूसरे व्यक्ति को पूर्ण नहीं कर सकता। आप उस व्यक्ति को हाथ में लेकर उसकी जो घटी और खामियाँ हैं उसको दूर कीजिए। आदम ने यही गलती की थी। आदम ने प्रश्न का हल जो व्यक्ति कर सकता था उस व्यक्ति के हाथ में हव्वा को सौंपने के बदले उसने उस प्रश्न को अपने आप, उस समस्या को अपने आप हल करने की कोशिश की और उसका हल ये था, उसने गलती की है, मैं भी गलती करूँगा, फिनिश्ड। ये बहुत गलत काम आदम ने किया और उसका परिणाम पीढ़ी दर पीढ़ी सभी लोग भुगतते आए हैं और पिछले छह हजार सालों से मनुष्य इस सजा को भुगतता आया है, इसलिए कि हव्वा ने तो गलती की, उस गलती को देखकर समझकर उस गलती के हल के लिए प्रभु से याचना और विनती करने के बदले आदम ने अपनी मानुषिक बुद्धि से वही गलती करने के द्वारा उसको हल करने की कोशिश की। आज शायद मेरे श्रोताओं में कोई पिता है जो अपने बच्चों के बारे में ऐसा सोचता है, तुम लापरवाह हो, मैं भी लात मार के तुमको अलग करता हूँ। शायद इस तरह के बच्चे हैं जो माँ-बाप की लापरवाही से परेशान हैं और मनी मन सोचते हैं, पापा मम्मा मैं जरा अपने पैर पे खड़ा हो जाऊँ, उसके बाद लात मार के तुमको अलग कर दूँगा। शायद इस तरह का कोई पति है जो अपनी पत्नी से त्रस्त है और जिसने ये डिसाइड कर लिया है कि अच्छा तू लापरवाह है, मैं भी लापरवाही करूँगा, तू मेरा ख्याल नहीं रखती, मैं भी तेरा नहीं रखूँगी, तू मेरे प्रति हिंसक है, मैं भी तुम्हारे प्रति हिंसक होऊँगा।
शायद इस संदेश को सुनने वाली कोई पत्नी है जो अपने पति से त्रस्त है और जो ये सोचती है कि तुम मेरी उपेक्षा करते हो, मैं भी तुम्हारी उपेक्षा करूँगी। तुम्हारा व्यवहार खराब है, मैं भी खराब व्यवहार करूँगी। ये सब आदम के पुत्र और आदम की पुत्रियाँ हैं जिन्होंने समस्या को देखकर समस्या का हल निकालने वाले वाले परमेश्वर के पास समस्या ले जाने के बदले उस समस्या को अपनी मानुषिक बुद्धि से हल करने की कोशिश की और हमेशा हमेशा के लिए मनुष्य जाति के लिए शाप का कारण बन गए। ऐसा ना करें, इस बात को याद रखें। आगे बढ़ते हैं। तो हमने अभी तक आदम और हव्वा के पाप का जो चरित्र, पाप की जो चरित्र कथा है, उसमें से इस बात को देख लिया कि उनके सामने जीवन का वृक्ष भी था, मृत्यु का वृक्ष भी था। हव्वा ने किसी और कारण से मृत्यु के वृक्ष का फल खाया, आदम ने किसी और कारण से खाया, लेकिन परमेश्वर ने जो कहा था वैसा ही हुआ। मनुष्य कभी भी किसी भी समस्या का हल करने के लिए जब परमेश्वर ने आत्मिक तरीके दिए हैं तो उसका हल मानुषिक तरीके से निकालने की कोशिश ना करे। इसके आधार पर मैं एक बात बताना चाहता हूँ। हमारे सारे जीवन में हम कितने सारे चुनाव करते हैं, कितने सारे चुनाव। सुबह बिस्तर से उठना है या नहीं, कब उठना है, उठने के बाद दांत साफ करना है या आज दिन भर बिना दांत साफ किए ही रहेंगे, अच्छे कपड़े पहनकर ऑफिस जाना है या लापरवाही के साथ कपड़े पहन के ऑफिस जाना है। हजारों, सुबह से लेकर रात तक हजारों चॉइस है। संडे के दिन चर्च जाना है या नहीं जाना है, समय पर पहुँचना है या लापरवाही के साथ थोड़े से देर से पहुँचना है। ये इस तरह से हमारे जीवन में सच कहा जाए तो हजारों चॉइस है और हर दिन हमको ये चुनाव करने पड़ते हैं। इस कारण कई बार हमको ये गलतफहमी हो जाती है कि जीवन तो हजारों चुनावों से, चॉइस से भरा हुआ है।
सही है, जीवन में हजारों चुनाव करने पड़ते हैं, लेकिन ये सारे चुनाव सिर्फ दो प्रकार के होते हैं। एक, ऐसे चुनाव जिनसे परमेश्वर के नाम की महिमा होती है। दो, ऐसे चुनाव जिससे शैतान की महिमा होती है। जीवन से संबंधित कोई भी प्रश्न आप लीजिए, कोई भी चुनाव आप लीजिए, आप जब वो चुनाव करते हैं तब या तो परमेश्वर के नाम की महिमा होती है या शैतान की प्रशंसा होती है। बच्चों से मैं कहना चाहता हूं, मेरे प्रिय बच्चों, जब तुम पढ़ाई के मामले में लापरवाही करते हो, जब तुम पढ़ाई करने के बदले पढ़ाई का समय खेलने कूदने, टीवी देखने, अनावश्यक पुस्तकों को पढ़ने में बिताते हो, तो उससे शैतान की महिमा होती है। क्यों? इसलिए कि शैतान यही तो चाहता है कि तुम जीवन में कुछ ना बनो। यदि तुम जीवन में कुछ बन गए तो उस उन्नत पोजीशन पर पहुंचकर, उन्नत ओहदे पर पहुंचकर तुम परमेश्वर के नाम की महिमा करोगे। और इसलिए शैतान तो चाहता है कि तुम पढ़ाई ना करो, और जब तुम पढ़ाई के मामले में लापरवाही करते हो तो शैतान को महिमा मिलती है, लेकिन यदि ध्यान से पढ़ाई करो तो परमेश्वर को महिमा मिलती है। इसलिए मेरे प्रिय बच्चों, तुम जिंदगी भर में जितने चुनाव करते हो वो सारे चुनाव या तो परमेश्वर के नाम की महिमा करते हैं या शैतान की महिमा करते हैं। तुम पूछोगे, अंकल जी, पापा ने कहा नाखून काट ले, मैं नाखून काटूं तो उससे परमेश्वर के नाम की कैसी महिमा होती है? बिना नाखून काटे गंदे नाखूनों के साथ स्कूल जाते हो, तुम्हारे नाखून देखकर तुम्हारी क्लास टीचर जब कहती है कि कैसे लापरवाह माँ बाप हैं जो बच्चे का नाखून नहीं काटते, तुम्हारे माँ बाप जिन्होंने तुमसे कहा था बेटा तुम इतने बड़े हो गए हो कि नेल कटर से नाखून काट सकते हो, और ये नेल कटर रखा है बेटा, इससे नाखून काट लो, तो तुम्हारे माँ बाप लापरवाह नहीं है, लेकिन तुम्हारी क्लास टीचर के सामने उनकी क्या इमेज है, उनके बारे में वे लोग क्या सोचते हैं, इससे परमेश्वर के नाम की महिमा होती है क्या? एक अच्छे मसीही परिवार के एक माँ बाप के बारे में यदि तुम्हारा कक्षा अध्यापक या कक्षा अध्यापिका ये सोचती है कि वे लोग लापरवाह हैं, तो तुम्हारे माँ-बाप के और उनके विश्वास के प्रति उनका आकर्षण नहीं होगा। तो मेरे प्रिय बच्चों, यदि तुम्हारे मन में ये प्रश्न है कि अंकल जी जरा सी बात है, नाखून काटना या नहीं काटना, उसके कारण परमेश्वर के नाम की महिमा होती है या नहीं होती है, अपमान होता है, तो मैं याद दिलाना चाहता हूं मेरे प्रिय बच्चे, छोटे से छोटा चुनाव जो तुम करते हो जीवन में, उससे दीर्घ काल में परमेश्वर के नाम की या तो महिमा होती है या अपमान होता है। परमेश्वर के नाम की महिमा होती है तो शैतान का अपमान होता है, शैतान के नाम की महिमा होती है तो परमेश्वर का अपमान होता है। इस कारण मेरे प्रिय बच्चों, इस बात को याद करके जीवन में हर, चाहे छोटा चुनाव हो या बड़ा चुनाव हो, जब उसको करो तो प्रभु के वचन में एक पद है, उसको याद रखना। पहला कुरिन्थियों दस इकतीस में हम पढ़ते हैं, चाहे तुम खाओ या पियो या जो कुछ करो, वो प्रभु के नाम की महिमा के लिए करो। कुछ भी करो, वो प्रभु के नाम की महिमा के लिए करो। मेरे बच्चों, इस बात को मत भूलना। यहां पर जो बड़े लोग बैठे हैं उनसे मैं कहना चाहता हूं, बड़े से मेरा मतलब जो अभी शादीशुदा नहीं है, उनसे कहना चाहता हूं, मेरे प्रिय युवा मित्र, तुम चाहे पुरुष हो या स्त्री हो, तुम जीवन के उस मोड़ पर हो जहां तुमको बहुत सारे चुनाव करने हैं अपने भविष्य के बारे में। वो चुनाव या तो परमेश्वर के नाम की महिमा करेंगे या शैतान की महिमा करेंगे। इसलिए हर चुनाव में इस बात का ख्याल रखना कि परमेश्वर के नाम की महिमा हो। जो शादीशुदा लोग हैं उनको मैं बताना चाहता हूं, हर पुरुष जब अपनी पत्नी के बारे में सोचता है, निर्णय लेता है, तब इस बात को याद रखे कि मुझे इस तरह से कार्य करना है कि परमेश्वर के नाम की महिमा हो। हर स्त्री जब अपने पति के बारे में सोचती है और निर्णय लेती है, तब इस बात को याद रखे कि ऐसा निर्णय ले जिससे परमेश्वर के नाम की महिमा होती हो। पति पत्नी को मैं बताना चाहता हूं, आप अपने बच्चे के बारे में जब कोई निर्णय लेते हैं तो इस तरह का निर्णय लीजिए कि परमेश्वर के नाम की महिमा हो।
जो कुछ और सीनियर्स हैं जो आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं, जिनके बच्चे बड़े हो गए हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि आपके बच्चे बड़े हो गए हैं। इस तरह से उनसे बात कीजिए, इस तरह से उनको ट्रेनिंग दीजिए कि परमेश्वर के नाम की महिमा हो। जो लोग उससे भी ज्यादा सीनियर हैं, जो मेरी उम्र के पड़ाव पर आ गए हैं, जहाँ आपके बच्चों की शादी हो गई है, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, आज भी आपके जीवन में सिर्फ दो ही चुनाव है। इन चुनावों से या तो परमेश्वर की महिमा होगी या शैतान की महिमा होगी। इस बात को समझकर हम आगे बढ़ें। जब हम जीवन में शैतान के लिए कोई चुनाव करते हैं तो इस बात को याद रखें कि हव्वा ने जीवन के वृक्ष की उपेक्षा करके मृत्यु के वृक्ष को चुन लिया था। हम जब जीवन में शैतान के लिए कोई चुनाव करते हैं, तब जानबूझकर परमेश्वर के लिए जो चुनाव है उसकी उपेक्षा करते हैं। आज 21वीं शताब्दी में हम लोग जो जी रहे हैं, हमारे सामने ये प्रश्न है कि हमारा ध्यान जीवन के वृक्ष की तरफ होगा या मृत्यु के वृक्ष की तरफ होगा। यदि हम चाहते हैं कि हमारा ध्यान जीवन के वृक्ष की ओर हो, तो कुछ बातों का नियमित रूप से ख्याल रखना जरूरी है। पहली बात, बाइबल नियमित रूप से पढ़ना। दो, प्रार्थना करना। तीन, आत्मिक रूप से समर्पित लोगों के साथ संगति रखना। चार, जिन चीजों से विश्वासी लोगों को अलग रहना चाहिए उन चीजों से अलग रहना। पांच, एक पवित्र जीवन बिताना। यदि हम चाहते हैं कि हमारे जीवन भर हम इस तरह का चुनाव करें जिससे जो चुनाव हमें जीवन के वृक्ष की ओर ले जाता है, तो बाइबल नियमित रूप से पढ़ना, प्रार्थना नियमित रूप से करना, आत्मिक लोगों के साथ संगति करना, आ, आ, जिन चीजों से अलग रहना है उन चीजों से अलगाव रखना, और पवित्र जीवन बिताना। यदि हमारा ध्यान जीवन के वृक्ष की ओर है तो हम ऐसा करेंगे, लेकिन यदि हमारा ध्यान मृत्यु के वृक्ष की ओर है तो देखिए कि, किन चीजों पर हमारा ध्यान रहता है। बाइबल रीडिंग के बदले ऐसी चीजों को हम पढ़ते हैं जो हमको नाश करता है। आप पूछेंगे कि शास्त्री अंकल, ऐसी चीजें भी होती है क्या जो हमको नाश करती है? बिल्कुल ऐसी चीजें होती हैं। यदि सुबह से लेकर शाम तक आपका पूरा का पूरा ध्यान प्रेम कथाओं पर है, चाहे प्रिंटेड बुक हो या टेलीविजन हो, सुबह से शाम बाइबल रीडिंग के बदले यदि आपका ध्यान ऐसी चीजों की ओर है जो आपके आत्मिक जीवन को नाश करती है, तो आप मृत्यु के वृक्ष का चुनाव कर रहे हैं। प्रार्थना करने के बदले यदि हम यांत्रिक प्रार्थना करते हैं तो आप अपने आप को नाश कर रहे हैं। आप पूछेंगे शास्त्री अंकल, प्रार्थना और यांत्रिक प्रार्थना में क्या फर्क है? जब हम किसी व्यक्ति से बात करते हैं तब उस व्यक्ति के साथ हमारा आदान प्रदान होता है। उसके बदले सीधे सीधे यदि हम रटी रटाई प्रार्थना करते हैं तो वो है यांत्रिक प्रार्थना। उस व्यक्ति से प्रार्थना के बाद पूछा जाए कि प्रार्थना हो गई क्या हो गई, कैसा लगा? हाँ, उसमें कैसा लगने की क्या बात है, प्रार्थना की, फिनिश्ड। इसका मतलब है कि उस व्यक्ति ने यांत्रिक प्रार्थना की है। जबकि जिस व्यक्ति ने परमेश्वर से व्यक्तिगत तौर पर प्रार्थना की उससे पूछेंगे तो वो कहेगा कि आज प्रार्थना के समय मुझे परमेश्वर की उपस्थिति महसूस हुई, या मुझे परमेश्वर से विशेष शांति मिली, या तसल्ली मिली, प्रकाश मिला। बहुत सारी बातें उसके पास बोलने के लिए होंगी। तीसरी बात, यदि जीवन के वृक्ष के बदले हम मृत्यु का वृक्ष चुनते हैं तो आत्मिक लोगों के साथ संगति के बदले हम ऐसे लोगों की संगति ढूंढेंगे और ऐसे लोगों से संगति करेंगे जो हमारे जीवन को नष्ट करते हैं। आप पूछेंगे कुछ उदाहरण दे सकते हैं क्या? हाँ, जो व्यक्ति बातचीत के बीच में हमेशा दूसरों की बुराई करता है, जो व्यक्ति वार्तालाप के बीच में बुराई ही बुराई करता है, जो व्यक्ति बातचीत के बीच में आठ दस माँ बहन की गाली ना दे तो जिसको तृप्ति नहीं होती। इस तरह के लोगों के साथ जब हम संगति करते हैं तो वे लोग हमारे जीवन को नष्ट करते हैं। चौथी बात, यदि हम जीवन के वृक्ष को चुनते हैं तो हम अपने जीवन में अलगाव प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन यदि हम मृत्यु के वृक्ष को चुनते हैं तो अलगाव के बदले दुनिया भर का जो मैला है और जो लोग उस मैले को ढोकर हमारे जीवन में उंडेल सकते हैं, ऐसे लोगों के साथ संगति करते हैं। पांचवी बात, यदि हम जीवन के वृक्ष को ढूंढते हैं तो एक पवित्र जीवन बिताएँगे, लेकिन यदि मृत्यु के वृक्ष के पीछे जाते हैं तो एक अशुद्ध जीवन बिताएँगे। आप कहेंगे कि आ, मैं तो इस तरह का कोई बात नहीं करता। एक बात बताइए, यदि सुबह से शाम तक आपका, मैं सिर्फ एक उदाहरण दे रहा हूँ, इसके पचासों और भी तरीके हो सकते हैं। यदि एक व्यक्ति सुबह से शाम तक अपना सारा समय सिर्फ प्रेम कहानियों में बिताता है तो वो अपने जीवन को अशुद्ध कर रहा है। कैसे? यदि आप शादीशुदा हैं तो आप अपनी पत्नी या पति से प्रेम कीजिए। गैरों की कहानी रस ले लेकर पढ़ने में आपको क्या फायदा होता है? आपको नुकसान ही करता है। शादीशुदा नहीं है तो रस ले लेकर दूसरों की प्रेम कहानियाँ पढ़ेंगे, आप अपने दिमाग को खराब कर देंगे। तो मैं याद दिलाना चाहता हूँ फिर से, हमारे जीवन में दो को छोड़कर कोई तीसरा चुनाव नहीं है। या तो जीवन का वृक्ष चुनेंगे, हमारा हर चॉइस या तो जीवन के वृक्ष की ओर ले जाता है या हमको मृत्यु के वृक्ष की ओर ले जाता है। जो व्यक्ति जीवन के वृक्ष की ओर जाना चाहता है वो नियमित रूप से बाइबल पठन, प्रार्थना, आत्मिक लोगों के साथ संगति, अलगाव और पवित्र जीवन बिताने की कोशिश करता है। लेकिन जो व्यक्ति मृत्यु के वृक्ष की ओर जाता है वो ऐसी चीजें पढ़ने में समय लगाता है जो उसको नाश करते हैं। उसकी प्रार्थना सिर्फ यांत्रिक प्रार्थना होती है। वो ऐसे लोगों के साथ संगति करता है जो उसके सोचने और जीवन को बर्बाद कर देते हैं। वो ऐसे लोगों के साथ संगति करता है जो उसको बुरे से बुरे मार्ग पर ले जाते हैं। और फाइनली मनसा वाच्या कर्मणा वो अशुद्ध चीजों की तरफ ध्यान देने लगता है।
इसके साथ मैं एक चेतावनी आपके सामने रखना चाहता हूँ, और वो चेतावनी ये है कि जब से परमेश्वर ने मनुष्य की सृष्टि की, तब से लेकर 20वीं शताब्दी तक यदि हम मलिन जीवन को देखना चाहते हैं, अनुभव करना चाहते हैं, तो जाकर ऐसे लोगों के साथ बैठना होता था या बैठना पड़ता था जो इस तरह का जीवन बिताते हैं। लेकिन 21वीं शताब्दी की विशेषता यह है कि आज वो सारी, जो सारा, सारी मलिनता है वो हमारे घर में आ जाती है, हमारी जेब में है। ये जो स्मार्टफोन है इसके द्वारा आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है। मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि आपका स्मार्टफोन मलिन है, जी नहीं, स्मार्टफोन तो एक औजार है जिसका उपयोग आप भले के लिए भी कर सकते हैं, बुरे के लिए भी कर सकते हैं। इसके साथ-साथ 21वीं शताब्दी में एक बहुत बड़ा बदलाव आया है जो हम सब के लिए समझना बहुत जरूरी है। 20वीं शताब्दी तक समाज, मतलब दुनिया के लोग इस बात को अच्छी तरह से समझते थे कि भला क्या है, बुरा क्या है, और भले ही वो छुप छुप के बुरा करते हो, लेकिन खुलकर बोलते नहीं थे, और जब खुलकर बोलते थे तो बुरे को बुरा ही कहते थे और आदर्श की बातें करते थे। मैंने आज से कुछ साल पहले आपको बताया था, मैं स्कूल से जब पैदल घर आता था तब एक प्याऊ था जहां अच्छा शुद्ध पानी मिलता था। एक धार्मिक संस्था चलाती थी। पानी पीने के लिए जब हम वहां रुकते थे, वहां सामने लिखा था, जब तक है जिंदगी फुर्सत न मिलेगी काम से। क्या गजब की बात है। हम में से हर व्यक्ति सोचता है आत्मिक जीवन फुर्सत मिल जाए तो आत्मिक जीवन को थोड़ा सा टाइम दे। गैर मसीही लोगों ने लिख रखा है, जब तक है जिंदगी फुर्सत न मिलेगी काम से। दो बातन को भूल मत, जो चाहे कल्याण, मतलब जीवन में कुछ भी हो जाए दो बातों को मत भूलना। भैया, एक मौत को, और दूजा प्रभु को। कौन लिख रहा है? गैर मसीही लोग कि देखो जिंदगी में फुर्सत कभी नहीं मिलेगी, इसलिए दो बातों को मत भूलना। मौत को मत भूल जाना, मौत किसी भी समय कभी भी किसी को ले जा सकती है, तुम्हारा वश नहीं चलेगा। दो, उसको मत भूलना, भूल जाओगे तो तुम लापरवाह हो जाओगे। नंबर दो, अपने सृष्टिकर्ता को मत भूलना, भूलोगे तो लापरवाह हो जाओगे। गैर मसीही लोगों ने लिख रखा है। बीसवीं शताब्दी तक चाहे मसीही जगत हो चाहे गैर मसीही जगत हो, भले को भला और बुरे को बुरा कहते थे। लेकिन 21वीं शताब्दी में समाज में बहुत सारे बदलाव आए हैं। ये बदलाव कैसे आए, कब आए, कौन लाया, ये अलग बात है, लेकिन बदलाव आ गया है। और ये जो बदलाव आया है इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ एक अमेरिकी संस्था का है, जिसकी स्थापना 1930 के आसपास एक महिला ने की थी। संस्था का नाम, संस्था का नाम लूसीफर ट्रस्ट। हम सब जानते हैं कि लूसीफर शैतान का नाम है। लूसीफर ट्रस्ट नाम से एक संस्था बनाने के बाद एलिस बेली नाम की उस महिला ने लगभग पैंसठ पुस्तकों की रचना की। इन पैंसठ पुस्तकों में उसने बार-बार ये बात कही है, यहोवा परमेश्वर मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन है, शैतान मनुष्य का सबसे बड़ा मित्र है। 1930 वगैरह में जब उसने इन पुस्तकों की रचना शुरू की थी, तब मसीही जगत ने उसका घोर विरोध किया था। लेकिन वो स्त्री डटी रही कि मुझे मेरा जो विश्वास है वो लिखने की आजादी है। मसीही लोग ऐसा नहीं बोलते हैं। जब किसी मसीही से कहा जाता है कि ऐसा मत बोलो, ऐसा मत बोलो, दूसरों को बुरा लग जाएगा, तो मसीही लोग पलट के जवाब नहीं देते कि देखो उन लोगों को जो अच्छा लगता है वो लोग बोलते हैं, तो मुझे जो अच्छा लगता है मैं क्यों ना बोलूं।
मसीही जगत ने शरीर में एक सबसे महत्वपूर्ण जो अवयव है उसको बेच खाया है। वो अवयव है रीढ़ की हड्डी। यदि रीढ़ की हड्डी हो तभी तो आप मजबूती के साथ खड़े होंगे। 21वीं शताब्दी में हमने उसको बेच खाया, लेकिन जो लोग परमेश्वर का विरोध करते हैं वे लोग बहुत स्ट्रांग हैं। तो ये जो एलिस बेली है जिसने लूसीफर ट्रस्ट की स्थापना की, जब उसका विरोध हुआ तब उसने कहा कि भैया तुम लोगों को जो तुम्हारा विश्वास है वो तुम लिखो, तुम लिख रहे हो, उसी तरह से मेरा जो विश्वास है वो लिखने की मुझे आजादी है। उसने जो किताबें लिखी उनका दुनिया भर में प्रचार किया। आइडियाज, आशय, वे लोगों को गुलामी में ले लेते हैं। इन आशयों के द्वारा, इस सोच के द्वारा, इस नजरिए के द्वारा एलिस बेली ने और उसके शिष्यों ने 1960 होते होते सारी दुनिया को अपने हाथ में ले लिया। आप कहेंगे कि 1960 में तो मैं पैदा ही नहीं हुआ था, हो सकता है पैदा नहीं हुए होंगे, लेकिन जो जवान आज परमेश्वर की वाणी सुन रहे हैं उनको मैं बताना चाहता हूं, मेरे प्रिय जवान मित्र, यदि तुम गंदा संदा, मैला कुचैला, इधर उधर से फटा हुआ जीन पहन के समाज में निकलते हो तो पता है ये आदत कहां से आई है? मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, हमारे मसीही जगत में इस तरह के कई बच्चे हैं जो मैला कुचैला, गंदा संदा, बदबूदार जीन्स जो इधर उधर से फटा है, बल्कि फाड़ दिया गया है, उसको पहनकर समाज में निकलने में बड़ा श्याना समझते हैं अपने आप को। मेरे सामने आए तो मैं पूछूंगा कि अरे बाप रे, नंगे, अपनी नंगाई के प्रदर्शन में क्या श्यानापन तुम समझते हो? मालूम है ये कहां से आया? ये आदत कहां से आई? एलिस बेली के प्रभाव में एक नया आंदोलन आरंभ हुआ जिसको कहते हैं न्यू एज मूवमेंट, नवयुग आंदोलन। नवयुग आंदोलन का कहना था कि समाज में जो कुछ है हम उस सब का तिरस्कार करते हैं। समाज में लोग एक, एक व्यक्ति से शादी करते हैं, हम हर स्त्री के साथ लेटेंगे, हर पुरुष के साथ लेटेंगे, रोक के दिखाओ।
समाज के लोग जो है अच्छा कपड़ा पहनते, हम तो गंदा संदा कपड़ा पहनेंगे। समाज के लोग शरीर को ढांकने के लिए कपड़ा पहनते हैं, हम शरीर का प्रदर्शन करेंगे। तो मेरे प्रिय बच्चों, तुम में से जो लोग इस तरह का व्यवहार करते हैं, इस तरह के कपड़े पहनते हैं, यदि तुमको लगता है कि तुम बड़े शाने हो, तो मैं तुमको याद दिलाना चाहता हूँ कि पहने हुए कपड़ों, फटे हुए कपड़े पहनने के द्वारा तुम नंगे हो। कपड़े शरीर को ढांकने के लिए पहने जाते हैं, प्रदर्शित करने के लिए नहीं। तुम यदि सचमुच में श्याने हो तो बिना कपड़े के जरा चल के दिखाओ समाज में। उसी तरह से गंदे संदे मैले कुचेले कपड़े तुम पहनते हो, तुम्हें नहीं मालूम कि इसके द्वारा परमेश्वर के नाम का अपमान कर रहे हो। क्यों? परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाया है। मनुष्य जो परमेश्वर के स्वरूप में है उसको वस्त्र भी ऐसे पहनने चाहिए जिससे परमेश्वर का आदर होता हो। इस मामले में मैंने एक बहुत बड़ा पाठ सन 2000 में सीखा था। सन 2000 में मैं बाइबल एंड साइंस के ऊपर लेक्चर देने के लिए, 2000 था या 1999, अभी एकदम से याद नहीं आ रहा है, जब मैं गया तो फिलिपीन, फिलीपींस चर्च, फिलिपीनो लोगों के चर्च में मुझे कई बार संदेश के लिए बुलाया गया। एक बात मैंने जो नोट की वो ये है कि वे लोग चर्च आते हैं, हमेशा स्नान करके ही आते हैं। स्नान करके देखने से ही पता चलता, स्नान करके फ्रेश होके कपड़े बढ़िया प्रेस करके परफ्यूम वगैरह लगाकर ही चर्च आते थे। जब मैंने लोगों से पूछा तो उन्होंने बताया कि ब्रदर जॉनसन, इनमें से ज्यादातर लोग ना के बराबर कमाते हैं, इनके पास ढंग के कपड़े पहनने के लिए पैसा नहीं है। इसके बावजूद जैसे तैसे पैसा जोड़ के एक आध दो अच्छे जोड़ी, एक आध दो जोड़ी अच्छे कपड़े जो है जुगाड़ बैठा के चर्च आते हैं, तो वे परमेश्वर की उपस्थिति में जा रहे हैं ये सोचकर।
नहा के, बाल वगैरह बना के, इस्त्री किए हुए कपड़े पहनकर ही चर्च में आते हैं, क्योंकि उनको पूरी तरह से इस बात का बोध है कि हम परमेश्वर की उपस्थिति में जा रहे हैं। पुराने नियम में परमेश्वर ने मूसा से कहा था, जूती उतार दे, तू परमेश्वर की उपस्थिति में खड़ा है। पुराने नियम में परमेश्वर ने नियम दिया था कि यदि कोई उस समय संडास तो होते नहीं थे, सब लोग अपने घर के बगल में झाड़ियों में दिशा फिरते थे। तब परमेश्वर ने ये नियम बनाया था कि यदि कोई झाड़ियों में जाके दिशा फिरे तो एक खुरपी अपने पास रखे, उस खुरपी से मिट्टी लेकर अपने मल को ढांप दे। जब हम परमेश्वर की उपस्थिति में जाते हैं तब गंदे संदे मैले कुचड़े नंग धड़ंग कपड़ों में जाते हैं तो परमेश्वर के नाम का आदर नहीं, परमेश्वर के नाम का अपमान कर रहे हैं। तो मेरे प्रिय बच्चों, तुम लोग जो चुनाव करते हो, तुमको लगता होगा कि जरा सा चुनाव है, सभी लोग तो फटे कपड़े पहन रहे हैं, मैं क्यों ना पहनूं? सभी लोग शैतान की संतान हैं। मेरे लिए ये उचित है या अनुचित है, मुझे ये सोचना चाहिए। मैं सिर्फ बच्चों से बोल पाया, मेरा समय हो चुका है, इसलिए मैं यहाँ रुक रहा हूँ। प्रभु ने मदद की तो माँ बाप से मुझे जो बोलना है वो अगले हफ्ते बोलूँगा, लेकिन क्लोजिंग में मैं फिर से बहुत अधिक भय के साथ याद दिलाना चाहता हूँ। मेरे आपके जीवन में हम जो भी चुनाव करते हैं, जो भी करते हैं, इवन एक ग्लास पानी पीना है जब हम चुनाव करते हैं तो उससे या तो परमेश्वर के नाम की महिमा होती है या परमेश्वर के नाम का अपमान होता है। जिस व्यक्ति को एक दिन में आठ ग्लास पानी पीना चाहिए, उत्तर भारत में आठ से ज्यादा पीना चाहिए, वो यदि दिन में दो ही ग्लास पानी पीता है तो अपने किडनी को बर्बाद कर रहा है। और किडनी को सृष्टा ने अपनी, अपने स्वरूप में तुम्हारी सृष्टि की है और तुम अपनी किडनी बर्बाद करके सृष्टा का, सृष्टा के नाम की महिमा कर रहे या अपमान कर रहे हो। जीवन में हर चॉइस या तो परमेश्वर के नाम की महिमा करता है या परमेश्वर का अपमान करता है। इन बातों को समझने के लिए परमेश्वर हमारी मदद करे। प्रभु के वचन में जो चरित्र कथाएँ हैं, इनको अपने बच्चों को लापरवाही के साथ ना सुनाएँ। नूह के बारे में बोलते समय डोकरा था, डोकरा था, डोकरा था, ऐसे थोड़ी परमेश्वर के वचन में जो महान नायक हैं उनके बारे में बच्चों से ऐसा थोड़ी बोलना है।
इन बातों को समझने के लिए प्रभु हम में से हर व्यक्ति की मदद करे। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।